दोस्तो GB WhatsApp में एक problem यहाँ पे आ चुकी है, तो जैसे आप GB WhatsApp पे कोई भी message को यहाँ पे आप pass से ज़्यादा forward कर सकते हो, ठीक है, non root phone में भी यह काम करता है, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूंगा, कि सबसे पहले तो यह इस प्रकार से problem देता है, ओके जैसे हम 5 पे click करे तो you can only chat with 5 chat इस प्रकार से दिखाता है, तो इसको हम क्या करते हैं, हम जाते हैं GB setting में, यहाँ पे 3 dot है, उसके बाद हम GB setting में जाते हैं, और यहाँ पे universal setting में, आपको यहाँ पे increase forward limit जो है, हम 300 तक बढ़ा सकते हैं, ठीक है, इस प्रकार से अगर आप setting को on करोगे, तो GB WhatsApp आप यहाँ पे देख सकते हो, यानि कि GB WhatsApp में दी हुई जो setting है, जो normal WhatsApp में, आप पास से ज़्यादा बंदों को नहीं भेज सकते हो, ओके, आपको double या फिर triple try करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे GB WhatsApp में यह 300 ताइम हम क्या कर सकते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं, 300 के बाद यह आप आप आता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे GB WhatsApp में भी यह 300 का भी यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, 300 के बाद ही नहीं, यह 5 के बाद ही आ रहा है, तो दोस्तों इसको हम कैसे solve कर सकते हैं, इसकी जानकर ही दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो नमस्क करना यह होगा, कि इस वीडियो के description में दोस्तों आपको एक link मिलेगी, vmoss के नाम से, तो यहाँ पे यह जो vmoss है, इसको आपको install करना ही, permission देना है, इसके बाद इसको launch कीजिए, तो यह जो vmoss होता है, दोस्तों यह rooted होता है, तो अगर GB WhatsApp में 5 से जादा बंदों को हम share नह description में डाल रहा हूँ, आप यहाँ पे play store से WhatsApp को install कर लिजे, install करने के बाद उसका registration यह सब आपको मालूम है कि इस प्रकार से यह काम करता है, तो यह मेरा यहाँ पे normal WhatsApp है, कुछ इस प्रकार से आपका चल जाएगा, यहाँ पे मैं यह जो high message है, इसको forward करना जाओंगा, तो यह यहाँ पे 5 का pop-up आता है, तो उसको हम कैसे ignore करें, इसको हम कैसे आने से रोकें, तो यहाँ पे देखें, मैं थीन, चार और यह चटाए बंदों को मैं जैसे ही यहाँ पे forward करना जाओंगा, तो यह इस प्रकार से error आ रहा है, जो GB WhatsApp में भी आ रहा था, तो इसको हमें रिमू explorer जो है इसकी जरूत पढ़ने वाली है, कुछ इस प्रकार से इसका user interface दिखेगा, आपको यहाँ पे 3 line दिखेगी, उस पर click करना है, उसके बाद device पे click कर लेना है, device पे click करने के बाद दोस्तों आपको data पे click करना है, दुसरी बार भी data पे ही click करना है, और हमारे WhatsApp की जो files होत इसको हमें edit करना है, आपको नीचे scroll करना है इस file में, यहाँ पे आपको एक edit का button मिलेगा, यहाँ पे pencil का button मिलेगा, और यहाँ पे आपको एक limit जो है 5 यहाँ पे मिलता है, तो यहाँ से आपको इस limit को बढ़ा देना है, इस प्रकार से limit बढ़ा देना है, और साथे साथ दो होगी हमारी server के नाम से एक file होगी ठीक है आपको ध्यान से देखना है server यहां पर देखी यह इस प्रकार से होगी उस पे भी एक जो limit होता है पाच का वहाँ पर जो हमने पहली वाली के file हमारे say हो जाएगी और say होने के बाद इसको हमें जो है background में चल रहा है जो इस file explorer जो है उसको हमें बंद कर देना है अब आप WhatsApp खुले हैं और WhatsApp पे जो भी message आप forward करना चाहते हो कि जिसके लिए जी भी WhatsApp में पाच का pop-up आ रहा था वो pop-up दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा और आप जादा से जादा जो है जादा से जादा जो लिमिट है इसका बढ़ा सकते हो कितना भी लिमिट आप इस प्रकार से रख सकते हो, जिसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यह हो गया, 4, 5, 6, okay, pop-up नहीं आया है, देखें, 7, 8, यह इस प्रकार से आप कितने भी बंदों को दोस्तों यहाँ पे message जो है, वो forward कर सकते हो, कोई भी problem आपको यहाँ पे नहीं आने वाली है दोस्तों इस प्रकार के WhatsApp के trick देखने के लिए, ट्रेकनिकल के trick देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को like और share कर दीजिए, दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए, नमस्कार